हेलो फ्रेंट्स क्यानी स्टूडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं दोस्तों यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो नीचे दिए रेट कलर के सब्सक्राइब बेटन पर क्लिक करना आप बिल्कुल लगूल है इसके साथ याप व सब्सक्राइब किस तरह से कर सकते हैं और इस से आपको क्या-kया सारे फायदे मिलते हैं दोस्तों कच्छा दूथ ज confession के लिए सबसे ऑच्छी और सधी होता है यह इसकी रंगत को निकारता है इसे गोरा मनाता है और इसके साथ ही यह रूखी स्किन को भी नॉर्मल करता है कच्ची दूद में प्रोटीन केल्सियम आदी कई ऐसे गोलकारी तत्व पाय जाते हैं जो कि आपकी चेहरे को सुन्दर बनाने में फायदे मन्द होते तो चलिए जानते है कि इसका प्रोट आपको किस तरह से करना है और क्या क्या इसको आप इससे आपको फायदे मिलते हैं दूस्तो अगर आपके चेहरे को आप दमकाना चाहते हैं तो इसमें कच्ची दूद में थोगा सा सहथ और गुलाबचल मिलाकर चेहरे और गर्दन पर करना है कि इसमें थोड़ा सा बेशन मिलाकर लगाने से चेहरे को नमी मिलती है ये एक मौस्चराइजर की तरह काम करता है और आपके चेहरे की खोबसूर्ती को भी बढ़ाता है तीसरे जो प्रयोग है आप इस तरह से कर सकते हैं कि अगर आपके फेस पर मैल है या फिर काले दाग आ गए हैं तो उसे साफ करने के लिए भी आप इसका इस्तिमाल कर सकते हैं आप क्या करें कच्चे मूंग को पानी में भीगो दें और आदे घंटे बाद इन मूंग के दानों को कच्चे दूद में मिलाकर इसका पेश्ट तयार कर लें और इस पेश्ट से आप अपने चेहरे पर स्क्रब करें और आप कुछी दिनों में देख पाएंगे कि इससे आपकी स्किन पर कितना जादा फायदा होता है इसके लाबब आप एक और प्रयोग कर सकते हैं कच्चे दूद का और एक और फायदा होता है जो कि आपके चेहरे से पिमपल्स की प्राब्लम को ठीक होती है आपके चेहरे पर नमी आती है इसके साथे आपके चेहरे पर नेचुरल चमक भी आती है पाच बच प्रयोग करना है आपका इस तरह से करना है कि यदि आप चाहते हैं कि आपकी स्किन हमेशा खूबसूरत और आकर सक लगे तो आप इसके लिए बेस्ट एंटी- anti-aging lotion का प्रयोग कर सकते हैं जो कि आप इस कच्चे दूद का प्रयोग करके ही बना सकते हैं इसके लिए आप इसमें केसर और बेसन मिलाएं और इसका paste बनाएं और इसे अपने चहरे पर लगाएं 25 मिट तक आप इसे अपने चहरे पर लगई दहने दीजे और इसके बाद गुंगुने पाने से अपने चहरे को धुल लिजे और आप इसका रेगुलर प्रयोग करते हैं तो आप कुछी दिनों में इसका फर्क अपने चहरे पर देख पाएंगे उमीद करती हूँ कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और लोगों तक यह वीडियो पहुंच सकें